कौन है बाबा बागेश्वर धाम और अचानक ये सुर्कियों में कैसे चमकने लगे इस वक्त यही सवाल चारो तरफ चर्चा का केंद्र बना हुआ है एक साधारा इसे परिवार का धीरू कैसे नामी हस्तियों के लिए पहुचे वे बाबा की शकल में जमाने के उपर च्छान सुर्कियों में चाया एक नया भाबा बागेश्वर धाम के कथा वाचक की चौतर फचर्चा सन्यासी बाबा की जगए जगए पर हम कथाएं कर रहे हैं कि बल धर्मांतरन रोगने के लिए ही और एक नई विचार धारा हमने प्रारंप की है बागेश्वर धाम बाबा के बिगड़े पूर आईये आईये बद बद छूने नहीं हमें अचूत आदमिया ना छूत यह हंगामा धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री यानि नए नय विवादित बाबा बागेश्वर धाम के लिए हैं लेकिन यह हंगामा जमाने में नए नय च्छाय बाबा को शायद रास्त ना आए कुछ रोज पहले यही बाबा यानि बागेश्वर महाराज चतरपुर में अज़र आए और वहां भी इन्होंने कम उत्पात नहीं मचवाए यहां बागेश्वर धाम के बाबा धिरेंद्र कृष्ण च्छास्तरी सनातन के खिलाफ आवाज उठाने वाले नियूस चैनलों के खिलाफ लोगों को किसम खिल्वा रहे हैं सच कहा जाये तो यह बाबा मारकेटमें नहीं अगर अर्जी लग जाएगी तो रेंद्र कृष्ण शाक्तरी यानि बागेश्वर धाम के बाबा इन दिनों खबर और सुर्कियों में अपने धर्म में मरना ठीक है दूसरे धर्म में विचार करने से तो हम अपनी प्रते भारतिये हिंदू बेटियों को कहेंगे अगर तुम्हें लगता है कि हमारा बाला ऐसा नहीं होगा तब तो ठीक है लेकिन जैसा आपताब निकला वैसे ही निकलेंगे लिए देर्म अपने बिगडे बोल, अपने दर्बार और अपने तौर तरीकों से ये सुर्कियां बटोर रहें बस बाबा की यही अदा इन दिनों बहस की वज़ा बनी हुई हम सब हिंदू की एकता ना होने के करण उसका यह लाव खायदा उठाते हैं अभी हिंदू जागना प्रारम उवे जिसका परणाम यह है कि चाए वो मूभी वाले हों, चाए वो नेता हों, अत्वा वहस्नादूशंत हों, अत्वा कोई भी हो, जो जो धर्म ब्रोधी कार कर रहे सनातन ब्रोधी, अब उनको मूँ की खानी बढ़ रही है इनके विवादित बयानों के बावजूद इनका दर्बार लगाने का यह तरीका और ऐसे भी किसी अंजान आजमी को सीधे नाम से बुलाने की इनकी आदत, लोगों को भौचक का सब्सक्राइए असल में यही है धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री जो बागिश्वर महाराज के नाम से अचानक ख़बरों में आये हुएं इस बावा के भक्त और प्रशंसक बड़ी तादाद में हैरानी की बात यह है कि बेहत कम उमर के धिरेंद्र शास्त्री से आशिरवाद लेने वालों की होड में बड़ी बड़ी हस्तियों को इनके दर्बार में लाइन में खड़े देखा जा सकता है कुछ हरसा पहले धिरेंदर शास्त्री ने नाकपुर में दर्बार लगाय था माराश्ट के उपों की मंत्री देवेंदर फड़नवीस ने भी उनके दर्बार में हाजरी लगाई थी जमाने को विज्ञान और आध्धात्म की नई वहस देने वाले बाबा धिरेंदर शास्त्री के अभी जितने भी वीडियोस सोशल मीडिया पर सामने आए हैं सभी में एक बात को मन है वो वैज्ञानिक्ता से कोसों दूर नजर आते हैं अलबत्ता उसमें जादू टोना और अंद विश्वास की भरपूर मिलावट है आज तक प्योग बागेश्वर बाबा धिरेंद क्रिश्ण शास्त्री और उनके दर्बार में होने वाली हरकतों को लेकर अब बवाल होने लगा है जिस तरह से धिरेंद शास्त्री महराश के नाखपूर से निकले उनको लेकर अब लोग तरह तरह की सवाल उठाने लगे है हम नहीं हनमान जी से जुड़िये दूसरा हमारा डिस्कलेमर है हम कोई संत नहीं है करम चमीटा मारे जाएं सभी प्रेतों को जितना परिषान इन प्रेतों ने किया है रोगियों को उससे ज्यादा मार-मार करके ने परिषान किया जाए क्या बागिश्वर धामवाले धिरेंद्र शास्त्री नाखपुर से दर्वार छोड़कर भाग गया क्या गिरफतारी से बचने के लिए धिरेंद्र शास्त्री नाकपुर से भाग गया है क्या धिरेंद्र शास्त्री और बागेश्वर बाला बाबा पाखंडी है क्या जादू टोना और इराज के नाम पर भक्तों की भावनाओं से खिलबाड कर रहे हैं धिरेंद्र शास्त्री क्या धिरेंद्र शास्त्री के पास कोई माया विशक्तिया है पाच जन्वरी से तेरा जन्वरी तक बाबा का दर्बार लगा नाकपुट में यहाँ पर धिरेंद्र शास्त्री और पागेश्वर धाम वाले बाबा की फजीहत हो गए अंध शाधा उन्मूलन समिती ने धिरेंद्र शास्त्री के शिकायत नाकपुट पुलिस से के समिती के अध्यक्ष्या मानव ने अरूप लगा कि धिरेंद्र शास्त्री अंध विश्वास पहला रहे प्रेद दर्वार क्यार में जादो तोना को बढ़ावा दिया जा रहा है साथे देरधर्म के नाम पर आम लोगों को लूट ने धोखा धड़ी और शोशन भी किया जा रहा है इदर पुलिस ते शिकायत की गई और उधर धिरेंद्र शास्त्री ने तैसमे से दो दिन पहले ही दर्वार उठा दिया और वहां से वापस लोटा है शिकायत करता का दावा है कि बाबा के समर्थकों को ये बात पता चल गई कि महरास्ट में जो आंधर शाधा विरोधी कानून है उसमें गिरफतारी हुई तो जमानत नहीं होगी इसलिए बाबा ने 11 जनवरी को ही पैक अप कर लिया नाकपूर से भागने के बाद लगभग एक हबते तक धिरेंद्र शास्त्री खामोश रहे लेकिन धीरे धीरे बात फैल गई विरोध को दशन होने लगा बुर्बार को नाकपूर में बाबा बागेश्वर के पाखंट के खिलाब चर्चा आयुजित की गई जिसमें धीरेंद्र शास्त्रे के भक्तों ने खलल डा दे लेकिन आख इतनी से नहीं बोचे जिसके बाद हिरेंद्र शास्त्रे खुद मैदान नुत्रे और विरोधियों को हिंदू सनातन का विरोधी खोशित कर दिया बाबा ने कहा मैं नाकपूर से नहीं भागा पहली बात तो ये प्रतेक मीडिया बाले और प्रतेक व्यक्ति और जो भी वो हमुक हैं तथा कती थी उनसे आई रेक्वेस्ट के हम बीच में कथा छोड़कर भागे ये गोलना बंद कर दें हमारी कथा साथ दिन तकी ही थी उसका स्क्रीन सौट तीन तारीक का नूज पर बागे सुर्दाम ओफेसियल पेज पर तीन जनवरी को पहले से ही डेट गोज़त कर दीती कि हम केवल साथ दिन की कथाद करेंगे क्योंकि हमारे गुर्देव का जनमोच सौथा और आगामी सभी कथाएं साथ साथ दिन की दो दो दिन घटाएं गई क्योंकि फरवरी में हमारे यहां यग है भागने वाली बात से पंडे धिरेंद्र शास्त्रे ने कन्नी काट ले साथी बचाओ में सनातर हिंदू की चादर भी उट ले जो पाखट पर सवाल उठा रहे हैं उन्हें हिंदू विरोधी खरार दे दिया चमतकार को चनौती देने वाले प्रश्टर पर धिरेंद्र शास्त्रे ने कहा कि जब मैंने दिव्य दर्बार लगाया था तो शिकायत लेकर क्यों नहीं आई एक तरह बागेश्वर बावा दिव्य दर्बार की बात करते हैं लेकिन उसके अगले ही पल अंद विश्वास से पल्ला ज़ाडने की कोशिश में इतने बड़ा वाला बहादुर ही है हो तुँ चैलेंज दे रहेगा दावा न बुला तीसरी बाद हम अंद विश्वास कब फैला रहे हैं जब दक्षना ही नहीं लेते तो अंद विश्वास कैसा तो हम कोई रुपया नहीं लेते सुलक नहीं लेते नि शुलक में जो हमारे पॉस प्रचार गृू क्रपा से कर रहे हैं अम्नमाजिनन चुना है रहा है हम ये तो कहते हैं के हम चमतकारी आदमी है यह भी नहीं कहते कहम इश्यौ हैं पर हम यह कहते हैं यह हमारा इश्ट दूर कर सकता है। धिरेंद्र शास्त्री ने इपने पाकण को सनातर के प्रचार प्रसार से चोड़ देया। और दावा किया कि अनुच्छेद 25 के तहत धार्मिक स्वतंतृता का अधिकार है। उसी के तहत वो धर्म का प्रचार करते हैं। आप तो जमाल लगाई जाए। चतरपुर से लोकेश शारस्या, नागपुर से योगेश बांडे आज तक।